Hello friend, welcome to my new blog. आप लोग कैसे हैं? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो ये डिनर होने के बाद का वीडियो है, यानी रात के 10 बजे जब खाना वाना हो जाता है उसके बाद का रूटीन आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। उसके बाद कमरे की जो हालत, क्योंकि बच्चे हमारे छोटे छोटे हैं, जितनी टेडी बियर हैं ये सब फैला के रखे हुए थे और सारे मतलब कॉपी किताब सब फैला के रखे हुए थे और कुछ कागज़ थे जिनको हम अलमारी में रख रहे थे। और इधर बेटू का बैग भी लगा के रखना, क्योंकि बच्चे को सुबह जैसे ही स्कूल जाना रहता है तो उसका टाइम टेबल वगैरह सब हम ही लोगों को तो भरना होता, क्योंकि बच्चे वैसे भी छोटे होते हैं। और बिट्टू के यहाँ कपड़े रखे हुए थे, वो कपड़ों के फोल्ड कर रही थी। और देखो तखत की क्या हालत बना के रखी है लोग, बहुत ही गंदा कर देते। उसके बाद मैं सारा सब साफ़ करके रखती हूँ, क्योंकि सुबह हम जब जगते हैं तो जगने के बाद पहले तो फटाफट झाड़ू मार लेते हैं और फिर उसके बाद मुझे किचन में लंच बनाना रहता बेटे को स्कूल ले जाने के लिए। लंच वंच बनाने के बाद फिर मैं जाके मतलब लंच जब बेटों को भेज देती हूँ उसके बाद मैं जाके अच्छे से फिर बाद में झाड़ू पोछा करती हूँ। और यहाँ पे तख़्त को भी अच्छे से साफ़ कर ली हूँ, क्योंकि कहते हैं ना कि रात में भगवान जो हैं भ्रमण करते हैं, हमारे घर में घूमते हैं, तो हमें घर को साफ़ सुथरा रखना चाहिए। और यहाँ पे मैं पोछा मार रही थी तो गाइस पोछा ओछा लगा रहे हैं, क्योंकि ये बुधवार के रात का वीडियो है और पोछा ओछा अच्छे से लगा के रख लेंगे गाइस। और क्योंकि गुरुवार के दिन हम व्रत रहते तो उस दिन हमारे यहाँ पोछा नहीं लगता, बल्कि झाड़ू लगाते हैं। ना तो हम कपड़े साबुन से धोते और ना ही पोछा लगाते और प्याज वगैरह नहीं खाते, साबुन का यूज़ भी नहीं करते हैं। तो रात के समय में हम झाड़ू नहीं लगाते, इसीलिए हम पोछे से ही मार रहे थे, क्योंकि बच्चे हैं, बच्चे मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, बहुत गंदा कर देते। अब बच्चों को हम कितना डांटे, बच्चे होते ही ऐसे हैं, वो गंदा कर देते हर एक उसको, तो बच्चों को हम कितना। और गाइस मेरे एक भाई साहब ने पूछा था कि आप किस यूट्यूबर की बात बता रही थी कि जो बहुत यूट्यूब पर बहुत ही ज़्यादा गंदगी फैलाई, तो हाँ गाइस एक यूट्यूबर हैं जो बहुत ही ज़्यादा गंदगी फैलाई हुई हैं और वो इस समय लगभग तीन चार महीने से यूट्यूब पर आए दिन बवाल, आए दिन बवाल। वैसे तो वो फेमस भी हुई हैं सिर्फ बवाल लेके। अब बताओ ससुराल में कब आई कब नहीं आई, उसकी बात खोदना कि ये हुआ मेरे साथ, वो हुआ, ऐसा हुआ, बहुत ज़्यादा बवाल, और उसी से वो फेमस हुई हैं। तो उनके जब व्यू नहीं आते, डगमगाते रहते, तो वो इसी तरह के वीडियो बनाती है और उनको आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो। और आजकल यूट्यूब पर हैं, मैं थोड़ी सी हिंट दे रही हूँ, वो टीचर हैं, बताती तो हैं टीचर हैं, मगर इतने मुकदमे करके रखे हैं और इतना उल्टा सीधा इतना ज़्यादा फैला के रखी हुई हैं।
और झूठ बोलना तो हर कदम पे ही है और अपने आप को बहुत ज़्यादा ओवर स्मार्ट समझती हैं और बहुत ही बेकार औरत है मेरी नज़रों में तो। जो अपने हस्बैंड को कह सकता है कि मरेगा, कीड़े पड़ेंगे, ये होगा, वो होगा तो वो कितना गंदा होगा। आप समझ ही सकते हो, मैं यहाँ पे नाम नहीं ले रही हूँ किसी का। इतनी हिंट आप लोगों को दे दिए तो आप लोग समझ गए होंगे। और देखो यहाँ पे मैंने पर्दा उठाया था, पोछा लगाते समय गेट खोले थे तो रात हो गई, रात का समय है। और यहाँ पे अच्छे से मैंने पोछे वगैरह मार लिए हैं गाइस। तो गाइज़ अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दे, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूँ उसका लिंक आप तक ज़रूर पहुँचे। और यहाँ पे मेरा पोछा हो गया गाइज़ और पोछे की बाद फिर उसके बाद गाइस मिलते हैं कुछ देर बाद, यानी पोछा तो ये नाइट का था, अब यहाँ पे पोछा लगा के हो गया है। तो गाइड यहाँ पे मैं आ गई हूँ, यानी ये सुबह मॉर्निंग का वीडियो और इस समय सुबह के साढ़े चार बज रहे हैं और बच्चे के लिए मैं बना रही हूँ लंच, क्योंकि उसको ले जाना है, टिफ़िन में रखना भी है मुझे। और ये सब्ज़ी मैंने बनाई थी गुरुवार के दिन, पहले लंच वगैरह बना के दे देती हूँ बेटे को, फिर उसके बाद नहाऊंगी, धुलूँगी, पूजा पाठ करूँगी, क्योंकि बच्चा जो है मेरा सुबह छः बजे जाता है और छः बजे के पहले मुझे लंच, साढ़े छः बजे सॉरी जाता है और मुझे लंच तैयार करके फिर उसको नहलाना धुलाना खिलाना सब, अभी क्योंकि बच्चे हैं छोटे भाई, ये सब तो करना ही पड़ता। आप लोग करते हैं कि नहीं प्लीज़ ज़रूर बताना। और ये सब्ज़ी खा के बुद्धि कुंद हो जाती ऐसा कहते हैं, तो मैं <laughs> यहाँ तो बहुत ही कम बनता है। और ये सब्ज़ी है कुंदरू, इससे कहते हैं कि खाने से बुद्धि हमारी कुंद हो जाती है। अब पता नहीं कितना सही है कितना झूठ है, मगर जैसे बाबा, मेरे बाबा थे तो बाबा से हम सुनते थे अक्सर, बाबा ये कहें ये सब्ज़ी खा के बुद्धि कुंद हो जाएगी, ऐसा मेरे गांव में मतलब बाबा मेरे बोलते रहते थे। और सब्ज़ी को नॉर्मल ढंग से ही बनाए हैं, बस वही लहसुन मिर्चा और जीरा और नमक और हल्दी इसमें डाल देंगे, क्योंकि देखने में भी अच्छी लगे। और मेरे यहाँ तेल मसाला बहुत ही कम खाया जाता है। वैसे गाइस आप लोग भी तेल मसाला बहुत ही कम खाएं खाएं, क्योंकि इतना ज़्यादा तेल वगैरह में केमिकल मिला रहता कि क्या बताएं। और मेरे तो ये घर का तेल है और गाइस मैं ऐसे ही बनाती हूँ, आप लोग कैसे बनाते? मेरे यहाँ बहुत कम तेल मसाला खाया जाता, आप लोगों के यहाँ कैसे खाया जाता प्लीज़ मुझे बताना। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, है ना। सब्जी वगैरह खाने में अच्छी लगती, मगर हम तो व्रत हैं, तो आइए बच्चों के लिए और हस्बैंड के लिए। तो बच्चे के लिए पहले मैं बनाऊंगी यह सब्जी और साथ में रोटी देती हूँ, पराठा नहीं, क्योंकि पराठा उसके यहाँ नहीं चलते हैं। और गाइस बेटा स्कूल चला गया, उसके बाद वो आ भी गया था, तो आने के बाद का है। और आके कपड़े वगैरह चेंज किए, आके तुरंत कपड़े निकाल देता है क्योंकि पसीने से हो जाते गीले यूनिफॉर्म वगैरह। और फिर उसके बाद ये बिट्टू भी हैं, बिट्टू कहती जैसे भैया करेगा वैसे मैं भी करूँगी। और यहाँ पे देखो मैं इनके ब्लॉक्स वगैरह सब अच्छे से रख रही थी क्योंकि मुझे यहाँ पे चेंज करने हैं बेडशीट। और बेडशीट चेंज करके फिर मैं दूसरी बेडशीट लगाऊँगी और पिलो कवर वगैरह सब चढ़ाऊँगी। तो बच्चे हैं मेरे देखो बिना कपड़ों के तो और बाकी जो इनका सामान था क्योंकि बच्चा आता है फिर खाना वगैरह खाएगा, खाना वगैरह खाने के बाद तुरंत इसकी आदत है, कहेगा पहले मैं होमवर्क करूँगा उसके बाद सोऊँगा। और फिर उसके बाद मैं यहाँ पे बेडशीट वगैरह चेंज करने लगी। अच्छी भी आदत है और कभी-कभी मुझे गुस्सा ये आती है कि तुम आए हो थक के आए हो, पहले सोना चाहिए, वो कहेगा नहीं मैं पहले होमवर्क करूँगा, पहले होमवर्क करूँगा। और ये बेडशीट अच्छी लगती है और ये है तो डबल बेड की, मगर दीवान बेड में नहीं आती है क्योंकि दीवान बेड में इसको डालो तो साइड साइड खुला रहता, मुझे वो अच्छा नहीं लगता। तो मैं इसको थोड़ा सा एक एक हाथ अंदर करके और सिंगल बेड में ही, यानी तखत मेरा चौड़ा भी है, इसी पे मैं डाल देती हूँ। बहुत जगह तखत को चौकी भी कहते हैं, हमारे यहाँ तखत बोलते हैं। तो इसको मैं डाल दूँगी और इसका मैं सोचती हूँ साइड का काट के पिलो कवर बना लूँगी तो ज़्यादा सही, एक सिंगल बेडशीट भी निकल आएगी और दो पिलो कवर भी हो जाएंगे। तो मेरी यहाँ पे बेडशीट लग गई। उसके बाद मैं यहाँ पे आ, लगा रही हूँ, यानी कि मैं यहाँ पे अब आ, ये पिलो कवर इसमें तकिया में भर रही हूँ, यानी पिलो कवर चढ़ा रही हूँ, सॉरी पिलो में कवर अच्छे से चढ़ा के रख दूँगी। और क्योंकि रोज़ चेंज करो, रोज़ धुलो, और घर में तो चाहे जितना हम साफ़ सफाई करें मगर धूल मिट्टी आ ही जाती। अभी जैसे सुबह का साफ़ किया शाम को छोड़ दो, घर एकदम गंदा हो जाता दिन में। एक तो छोटा घर, छोटे छोटे बच्चे, तो ये सब होता रहता। और भैया गंदगी मुझे नहीं अच्छी लगती, आप लोग भी ऐसा ही करते हैं ना। सच्ची में गंदगी तो पसंद ही नहीं थोड़ा भी, भाई खाने को कोई ना दे मगर गंदे बिस्तर और गंदे वो ये सब नहीं मुझे अच्छा लगता। क्योंकि मेरे जैसे पैर के नीचे अगर मेरे पैर में खिसखिस हुआ तो मेरे दांत सबसे पहले हो जाते। अच्छा, इस बेडशीट को अभी मैं फोल्ड करके रख दो रही हूँ क्योंकि गुरुवार के दिन का ये वीडियो है। तो गुरुवार को हमारे यहाँ हमने बताया ना कपड़े वगैरह नहीं धुलते हैं, तो इसको मैं कल यानी शुक्रवार को धुलूँगी। तो गाइस यहाँ पे यानी इसको मैंने आज धुल दिया है। और फिर उसके बाद गाइस यहाँ पे मैं झाड़ू लगाने लगी हूँ। अब कोई ये मत कहना कि पहले पोछा लगाई बाद में झाड़ू, क्योंकि पोछा मैं लगाई थी बुधवार के रात में और ये गुरुवार का दिन का वीडियो है। गुरुवार के दिन मैं इसमें लगाने लगी हूँ झाड़ू। और मेरे पास एक वीडियो और मैंने गुरुवार के दिन ही दूसरा वीडियो और एक रिकॉर्ड कर लिया था, जिसको मैंने कल सेंड कर दिया था। और फिर उसके बाद गाइस प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें, सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
सबका साथ, सबका विकास। अगर गाइस आप लोगों को अपने चैनल का प्रमोट प्रमोट करवाना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं आप लोगों की वीडियो अपनी कम्युनिटी पर शेयर करूँगी पक्का। क्योंकि मैं चाहती हूँ सबका साथ, सबका विकास हो, सबका अच्छे से भाई, जैसे मैं परेशान होती थी वैसे सबको ही, क्योंकि वॉच टाइम जल्दी बढ़ता नहीं तो आप लोगों का जल्दी से जल्दी वॉच टाइम कंप्लीट हो। और मेरी झाड़ू यहाँ पे लगभग हो गई आके। तो गाइज़ आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट ज़रूर करना। आपके कमेंट से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट होते हैं और सोचते हैं कि आप लोग मुझे पसंद करते हो तभी इतने अच्छे अच्छे कमेंट करते हो। तो गाइज़ मिलते हैं कुछ देर बाद और आप लोग कहीं मत जाइएगा प्लीज़ गाइज़, मिलते हैं कुछ देर।
गाइस तो यहाँ पे मैं पी रही हूँ दूध और पाउडर। ये देखो, ये प्रोटीनिक्स पाउडर है, ये
ये ये चॉकलेट का पौधा ये चॉकलेट का पौधा।
ये देखो।
मैं मिलाती हूँ।
और आज का ब्लॉग कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आज का वीडियो यहीं करते हैं बंद, क्योंकि ब्लॉग बहुत लंबा हो जाएगा। और फिर कल मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए।
ये देखिए।
Good night, good bye, good night, good bye.